हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही एक अच्छे कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी लेकर के आ चुके हैं। दोस्तों आप लोग बहुत दिनों से पूछ भी रहे थे, इंतजार भी कर रहे थे कि सर नर्सिंग से रिलेटेड एक कोर्स का नाम बताइए। तो ये जो वीडियो होने वाला है उन स्टूडेंटों के लिए होने वाला है जो anm का कोर्स कंप्लीट कर रखे हैं, जो GNM का कोर्स कंप्लीट कर लिए हैं या फिर कई और जो कोर्सेज होते हैं नर्सिंग से रिलेटेड उन कोर्स को आप कंप्लीट कर रखे हैं। तो आप लोगों के लिए ये कोर्स बिल्कुल ही अच्छे हैं, बिल्कुल रूप से आप लोग ये कोर्स कर सकते हैं। चलिए anm और GNM वाले के लिए खास करके रहेगा ये कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी। हम वीडियो पर आगे बढ़ाते हैं और आपको देते हैं इस कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी। दोस्तों मैं हूं चंदन कुमार और आप लोग को कोई और कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए, कोई भी नई कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट करें और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करें, जिससे कि हम आपके लिए कोई भी नया वीडियो बनाऊंगा तो वहां से आप लोग भी प्राप्त कर सकते हो और आपके सारे Course details हम आपको जानकारी देते रहेंगे। तो बिल्कुल रूप से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों आज जो मैं कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी दिखाने वाला हूँ, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और हम आपको एक एक करके दिखाते हैं कोर्स कैसे करेंगे, कोर्स कैसे करें, कोर्स कहाँ से करें, कोर्स करने का फी कितना लगेगा, कोर्स करने के लिए ड्यूरेशन क्या है, कितना टाइमिंग देना पड़ेगा, घर बैठे कोर्स कैसे करेंगे, कंप्लीट जानकारी आपको कंप्यूटर स्क्रीन के माध्यम से मिलेंगे। तो चलते हैं वीडियो को आगे की तरफ। तो मेरे प्यारे फ्रेंड, हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको हम दिखाते हैं कंप्लीट जानकारी इस कोर्स के बारे में। दोस्तों ये कोर्स का नाम सबसे पहले अगर देखेंगे तो कोर्स का नाम है certificate in maternal and child health nursing, यानी कि एक जो सर्टिफिकेट कोर्स है जो कि maternal and child health nursing इस कोर्स का नाम है। तो बिल्कुल रूप से ये कोर्स का नाम हुआ और आप लोग ये कोर्स कर सकते हैं। अगर इस कोर्स के लिए एलिजिबिलिटी की बात करेंगे, योग्यता यानी कि कौन कौन कर सकते हैं इस कोर्स को, तो वैसे कैंडिडेट याद करेंगे यहाँ पर एलिजिबिलिटी यानी कि योग्यता, जो कैंडिडेट anm पास हैं, जो anm का ट्रेनिंग कंप्लीट कर लिए हैं वो कैंडिडेट इस कोर्स को कर सकते हैं। जो कैंडिडेट यहाँ पर GNM का ट्रेनिंग कंप्लीट कर लिए हैं वो भी कैंडिडेट इस कोर्स को कर सकते हैं। इसके अलावे वैसे कैंडिडेट जो फीमेल हेल्थ वर्कर हैं वो भी कैंडिडेट इस कोर्स को कर सकते हैं। हेल्थ सुपरवाइज़र हैं वो भी कैंडिडेट इस कोर्स को कर सकते हैं। लेडी हेल्थ विजिटर हैं वो भी कर सकते हैं। उसके अलावे दोस्तों पब्लिक हेल्थ नर्सेज हैं तो बिल्कुल रूप से कर सकते हैं। तो खास करके अभी के टाइम में ये दो कोर्सेज बिल्कुल बहुत सारे स्टूडेंट किए रहते हैं, anm की ट्रेनिंग या फिर GNM की ट्रेनिंग। तो बिल्कुल रूप से ये कोर्स आप लोग यहाँ पर कर लीजिए क्योंकि ये कोर्स बिल्कुल बहुत ही अच्छे हैं आप लोगों के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और इस कोर्स के बारे में जानकारी की तरफ। कोर्स ड्यूरेशन की बात करेंगे तो सिर्फ छः मंथ इस कोर्स को करने में लगता है, यानी आप छः मंथ के अंदर ये कोर्स कर लेंगे। छः मंथ में आप लोग को ये कोर्स कंप्लीट कर लेना है। अब इस कोर्स को करने में फ़ी लगता है। कोर्स फ़ी की बात करेंगे तो सात हज़ार से आठ हज़ार के बीच आपको कोर्स फ़ी लगते हैं। तो आप लोग सात हज़ार से आठ हज़ार रुपया पे करके ये छः मंथ का टाइम इन्वेस्ट करके आप लोग बिल्कुल रूप से ये कोर्स कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं, कहाँ से करें ये कोर्स। अगर कोर्स कहाँ से करने की बात करोगे तो कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल जो आपको ये कोर्स करवाते हैं आप लोग वहाँ से ये कोर्स कर सकते हैं, या फिर अगर आप लोग इग्नू से कर सकते हैं या और भी कोई अगर इंस्टीट्यूट कराते हैं तो वहाँ से भी आप लोग ये कोर्स कर सकते हैं। मैं इग्नू को प्रीफर करता हूँ। इग्नू इसलिए प्रीफर करता हूँ कि बहुत ऐसे सिस्टर होंगे, चाहे वो ANM वाले हो या फिर GNM वाले हो, तो आप लोग बिल्कुल रूप से इग्नू से कर सकते हैं, क्योंकि ANM और GNM वाले क्या होते हैं, ट्रेनिंग करने के बाद कहीं ना कहीं नौकरी करना स्टार्ट कर देते हैं, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में नौकरी कर रहे हैं या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में कहीं कर रहे हैं, तो उनके पास टाइम नहीं होते हैं। तो इग्नू से करेंगे तो ये डिस्टेंस मोड है, Indira Gandhi national open university, तो ये बिल्कुल रूप से आप लोग डिस्टेंस मोड से कराते हैं। तो ANM GNM अगर नौकरी कर रहे हैं या कहीं भी हैं तो घर बैठे ये कोर्स कर सकते हैं छः महीना के अंदर। तो जो कैंडिडेट यहाँ पर ANM कंप्लीट हो, GNM कंप्लीट हो, अगर चाहते हो कि एक कोर्स करो तो बिल्कुल रूप से आप लोग सर्टिफिकेट कोर्स करिए। In maternal and child health nursing का कोर्स है, छः महीना का है। अब आपके मन में ये यहाँ पर आता होगा प्रश्न कि ये कोर्स करने से लाभ क्या है, प्रॉफिट क्या है। अगर ये कोर्स करते हैं तो अगर आप कहीं पर जॉब करने के लिए जाते हैं, खास करके प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो आपके पास यहाँ पर क्या होगा कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओगे जॉब करने तो एक तो ANM की ट्रेनिंग रहेगा या फिर GNM की हो तो GNM की ट्रेनिंग रहेगा, एक आपको मैटरनल चाइल्ड हेल्थ के रिलेटेड जानकारी रहेंगे। अब इस कोर्स में क्या क्या पढ़ाए जाते हैं, इस कोर्स में बात करोगे तो चाइल्ड को कैसे केयर करना है, चाइल्ड के साथ साथ उसके माता को कैसे केयर, उसके मतलब मदर को कैसे केयर करना है, उनके बारे में कंप्लीट जानकारी दिए जाते हैं। तो चाइल्ड और मदर के बारे में दिए जाते हैं। इसके अलावे और भी जो आप लोग के कार्य होते हैं वो सारे चीज़ इस सब्जेक्ट के अंतर्गत, इस कोर्स के अंतर्गत पढ़ाए जाते हैं। तो ये कोर्स बिल्कुल रूप से करनी चाहिए। तो दोस्तों आपको इस नए कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी दी। अगर आपके मन में कोई और भी प्रश्न हो, कोई और भी डाउट हो तो कमेंट करिएगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करिएगा, वहाँ से भी सारे प्रश्नों का जवाब हम देते रहेंगे। कोई नए कोर्सों के बारे में कंप्लीट जानकारी के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करें और उनके बारे में कमेंट करिएगा, वो भी कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। आपके फ्यूचर से रिलेटेड भी कोई कोर्स चाहिए बता दीजिएगा, आप कितना यहाँ पर कोर्स कंप्लीट किए हैं, जैसे कि टेंथ के बाद आपको क्या करना है, ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, कोई सजेशन चाहिए कमेंट करिएगा, उसका भी जवाब हम आपको दे देंगे। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.